नमस्कार वीडिया स्टेडी जोन में आप सभी का फिर से स्वागत है तो आज हम आप लोगों के लिए कंप्यूटर से समंदित सारे प्रशन और उनके उत्तर लेकर हाजिर हुए है क्योंकि आज का जो प्रशन और उत्तर है वो कंप्यूटर से समंदित बहुत ही भी भी आई कोस्चन और एंसर है जिहां इसे देखने के बाद आपका कभी भी परिक्षा में कंप्यूटर से समंदित कोई भी सवाल नहीं चुटेगा तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना प्रशन संख्या एक कंप्यूटर को हिंदी में कहते हैं संग गनक प्रशन संख्या दो कंप्यूटर का पिता किसे कहते हैं चाल्च बेवेज प्रशन संख्यां 3, कम्प्यूटर सक्षार्टा दिवसकब मनाये जाता है, 2 दिशंबर प्रशन संख्यां 4, भारत में निर्मित पहला कम्प्यूटर है, सिधार्थ प्रशन संख्यां 5, कम्प्यूटर में परियुक्त होने वाले IC बना होता है, सिलिकॉन का प्रशन संख्या 6 भारत में Silicon Valley इस्थीत है प्रशन संख्या 7 CPU का पुर्ण रूप है Central Processing Unit प्रशन संख्या 8 www का पुर्ण रूप का लाता है World Wide Wave प्रशन संख्या 9 DOS का पुर्ण रूप है Disk Operating System प्रशन संख्या 10 रेम का पुर्ण रूप होता है Random Access Memory प्रशन संख्या 11 रॉम का पुर्ण रूप होता है Read Only Memory प्रशन संख्या 12 पर्थम Digital Computer है N1 प्रशन संख्या 13 आधुनी Computer की खोज सरपर्थम हुई थी 1946 इस्वी में प्रशन संख्या 14 एक बाइट बराबर होता है 8 बीट्स प्रशन संख्या 15 एक केवी बराबर होता है 1024 बाइट प्रशन संख्या 16 एक एमबी बराबर होती है 1024 केवी प्रशन संख्या 17 एक जीबी बराबर होती है 1024 एमबी प्रशन संख्या 18 प्रशन संख्या 18 प्रोग्राम हे तो विक्सित पर्थम भाचा है प्रशन संख्या 19 कंप्यूटर के छेतर में महान क्रामति कब आई 1960 इस्वी से प्रशन संख्या 20 कंप्यूटर असुधी को कहते है बग प्रशन संख्या 21 कंप्यूटर का मस्तिस्क किसे कहते है CPU को प्रशन संख्या 22 CPU का पुर्ण रूप कालाता है Central Processing Unit प्रशन संख्या 23 कंप्यूटर में किसी सब्द की लंबाई मापते है Beat में प्रशन संख्या 24 कंप्यूटर की मुखी पटल को कहते है Keyboard प्रशन संख्या 25 कंप्यूटर स्क्रीन पर छोटी टिम्टी माती रेखा को कहते है Cursor प्रशन संख्या 27 कंप्यूटर में function key की संख्या होती है 12 प्रशन संख्या 28 चुमकिय डिस्क पर चढ़ाये गए परत होता है Iron Oxide का प्रशन संख्या 29 CD-ROM का अर्थ है Compact Disc Read Only Memory प्रशन संख्या 30 LAN का पुन रूप कहलाता है Local Area Network बाकी प्रशन उत्तर के लिए Part 2 देखना ना बोलने धन्यवाद